नमस्कार दोस्तों, नए साल की हार्दिक शुभकामनाएँ आप सभी को। साथ ही साथ में एक और खुशखबरी है, Uttar Pradesh public service commission यानी कि यूपीपीएससी ने पीसीएस सर्विसेज 2024 का notification जारी कर दिया है और इस बार यानी कि 2024 के notification में कुल 220 पद बताए गए हैं या 220 पद रहने वाले हैं। तो आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं इन्हीं पदों के बारे में, जो कुछ पोस्ट ऐसी होती हैं जिसमें कुछ स्पेशल क्वालिफिकेशन मांगा जाता है, उसके बारे में भी हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो जानेंगे एक एक करके सारी डिटेल इसमें कि क्या इस notification में क्या कुछ नया दिया गया है, कौन-कौन सी पोस्ट दी गई हैं, या कुछ ऐसी पोस्ट होती हैं जो वर्दीधारी या यूनिफॉर्म वाली जो पोस्ट होती हैं उनके लिए क्या फिजिकल स्टैंडर्ड रखा गया है। तो ये सारी चीज़ें देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं। हम पहले notification को डाउनलोड कर लेते हैं। तो अब हमारा यहाँ पर notification डाउनलोड हो चुका है, जिसमें क्लियरली लिखा गया है advertisement number A one E one two zero two four dated one one two zero two four, यानी कि फर्स्ट ऑफ जनवरी 2024, 2024 के लिए यह बहुत बड़ी खुशखबरी है उन अभ्यर्थियों के लिए जो यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं और 2024 में अधिकारी बनने का सपना देख रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले जो डेट कमेंसमेंट ऑफ डेट्स दी गई हैं, इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, उसके बारे में जानिए। तो यहाँ पर दिया गया है date of commencement of online application, यानी कि ऑनलाइन आवेदन शुरू करने की प्रारंभ तिथि 1 जनवरी 2024, आज से ही इसके आवेदन शुरू हो चुके हैं। लास्ट डेट क्या रहने वाली है? Last date for receipt of examination fee, यानी कि आवेदन फीस या एप्लीकेशन फीस जमा करने की जो अंतिम तिथि है वह 29 जनवरी 2024 है। और last date for submission of online application, आवेदन को अंतिम रूप से जमा करने की या फाइनल सबमिट करने की लास्ट डेट 2 फरवरी 2024 है। और यदि आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म में किसी भी तरह का कोई करेक्शन, कोई मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं तो उसके लिए अंतिम तिथि 9 फरवरी 2024 रखी गई है। तो ये बात थी इसके लिए इम्पोर्टेंट डेट्स के बारे में। इसके बाद बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस। तो एप्लीकेशन फ़ीस जो है यूपी पीसीएस की हमेशा की तरह ही सभी कैटेगरी के अभ्यर्थियों के लिए अलग-अलग रखी गई है, जिनमें अनरिजर्व कैटेगरी के और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के, ओबीसी कैटेगरी के यानी कि सामान्य वर्ग, आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी नॉन क्रिमिनल के लिए जो टोटल फीस लगेगी, एप्लीकेशन फ़ीस वह एक सौ पच्चीस रुपये लगेगी। जबकि एससी और एसटी कैटेगरी के लिए जो टोटल फीस लगेगी वह पैंसठ रुपये लगेगी। जबकि पीडब्ल्यूडी या जो पर्सन्स विद डिसेबिलिटी हैं उनके लिए यह फीस पच्चीस रुपये लगेगी और एक्स सर्विसमैन के लिए पैंसठ रुपये लगने वाली है। ठीक है, अब आगे बात आती है कि आप इस फॉर्म को कैसे अप्लाई करेंगे। तो फॉर्म को अप्लाई करने के लिए कुछ स्टेज दिए गए हैं, जिसमें पहला स्टेज बताया गया है कि सबसे पहले आपको O T R one time registration करना अनिवार्य है। बिना ओ टी आर के आप इस फॉर्म को फिल नहीं कर सकते हैं। ये यू पी पी सी एस के द्वारा किसी भी फॉर्म को आप फिल नहीं कर सकते हैं ओ टी आर के लिए। तो यदि आपका ओ टी आर यानी कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन नहीं है तो तुरंत उसको करवाएँ या करें, उसके बाद ही आप इसको फिल कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो सेकंड स्टेज होगा, तो सेकंड स्टेज जब आप अपने ओ टी आर से लॉगिन करेंगे, ओ टी आर से लॉगिन करने के बाद आपके सामने सारा पेज दिखाएगा कि कितने एप्लीकेशन फॉर्म चल रहे हैं। तो वह एप्लीकेशन पार्ट टू होगा, जिसमें कि आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म के द्वारा या कि ओ टी आर के द्वारा लॉगिन करके आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। फिर तीसरा स्टेज होगा फीस सबमिशन का। तो फीस सबमिशन आप कई सारे तरीकों से कर सकते हैं, जिसमें नेट बैंकिंग, कार्ड बैंकिंग या अदर पेमेंट मोड जैसे यू पी आई वगैरह भी यहाँ पर एक्सेप्ट करता है। उसके बाद आपका बताया गया है कि जो आपका फीस सबमिशन के बाद में जो आपका फोर्थ स्टेज होगा वह क्या होगा। फोर्थ स्टेज में आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा और एक पॉपअप एप्लीकेशन दिखाने लगेगा, ऑटोमेटिकली स्क्रीन पर डिस्प्ले होगा और उस समय पर आप अपने फॉर्म को प्रिंट ले सकते हैं। आप अपने फॉर्म को कंप्लीट करने के बाद आप उसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। इसके बाद चलते हैं आगे। फिर इसमें बताया गया है कि नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़, तो नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ आपको पहले ही बता दिए गए हैं कि 220 पद इस बार इसमें दिए गए हैं। उसके बाद यहाँ पर यह बताया गया है कि कौन-कौन से पद इस बार शामिल किए गए हैं। तो इस बार डिप्टी कलेक्टर यानी कि एसडीएम का पद डिप्टी कलेक्टर, फिर डीएसपी यानी कि deputy superintendent of police, BDO block development officer, assistant regional transport officer, assistant commissioner, district commandant home guard के लिए, ट्रेजरी ऑफिसर या account officer, cane inspector and assistant sugar commissioner, district cane officer Uttar Pradesh agriculture service group, superintendent यानी कि jail superintendent, manager credit small industries में marketing manager, economic survey, executive officer, assistant नगर आयुक्त, डिस्ट्रिक्ट बेसिक एजुकेशन ऑफिसर या जिसे एसोसिएट डीआईओएस भी कहा जाता है, और उसके इक्विवेलेंट और भी कई सारी एडमिनिस्ट्रेटिव या प्रशासनिक पद। साथ ही साथ में असिस्टेंट डायरेक्टर जो कि इंडस्ट्रीज में मार्केटिंग के लिए रहेंगे, assistant labour commissioner, senior lecturer, assistant commissioner, statistical officer, assistant account officer, commercial tax officer, district minority welfare officer, district food marketing officer, executive officer, नायब तहसीलदार, कई सारी तरह की इसमें बहुत सारे यहाँ पर पद दिए गए हैं।
इतने सारे पोस्ट में या इतने सारे पदों में कुछ पोस्ट ऐसे भी हैं जिनके लिए स्पेशल क्वालिफिकेशन दी गई, स्पेशल क्वालिफिकेशन मांगी गई है। जैसे कि इसमें पहला पोस्ट दिया गया है statistical officer under Uttar Pradesh agriculture service grade 2। इसके लिए स्टैटिस्टिकल ऑफिसर के लिए post graduate degree in mathematics, mathematical statistics और स्टैटिक्स और एग्रीकल्चर स्टैटिक्स में होना चाहिए। यहाँ पर जो भी डिग्री दी गई है, चाहे वो मैथमेटिक्स हो या मैथमेटिकल स्टैटिक्स हो या फिर या कि फिर सिंपल स्टैटिक्स या एग्रीकल्चरल स्टैटिक्स में हो, तो आप इसके लिए इस पद के लिए एलिजिबल होंगे। इसी तरह से दूसरा दिया गया है असिस्टेंट कंट्रोलर लीगल मेजरमेंट। जो assistant controller measure measure legal measurement के लिए होगा, आप तो इसके लिए आपके पास फिजिक्स के ऐसा कोई डिग्री हो या डिग्री इन साइंस यानी कि बीएससी जिसमें फिजिक्स से आप बीएससी किए हुए हों या मैकेनिकल इंजीनियरिंग आपके पास हो, ठीक है, तो बीएससी इन फिजिक्स या कि फिर बीई बीटेक इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग, तब आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आगे दिया गया है यानी कि दो कुछ और पोस्ट हैं, एक दो जिसके लिए स्पेशल क्वालिफिकेशन मांगी गई है। तो इसके आगे जो हमारी एक और पोस्ट दी गई है management officer manager state department, तो इसके लिए diploma in hotel management and catering technology में यदि आपके पास दिया गया है, आपके पास डिप्लोमा है या hotel management and catering technology में आपके पास डिग्री है, तो आप मैनेजमेंट ऑफिसर के लिए इसके लिए आप एलिजिबल कर सकते हैं। अगला है सब रजिस्ट्रार, तो सब रजिस्ट्रार के लिए लॉ ग्रेजुएट यानी कि आपके पास एलएलबी की डिग्री होनी चाहिए। अगला है असिस्टेंट डायरेक्टर ऑफ इंडस्ट्रीज, तो इसके लिए आपके पास पीजी डिग्री होनी चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए, आर्ट में हो, साइंस में हो, कॉमर्स में हो या टेक्नोलॉजी में हो। तो इंडस्ट्रीज हैंडलूम में यहाँ पर टेक्नोलॉजी में स्पेसिफाई नहीं किया गया है कि कौन सा होना चाहिए। तो यहाँ पर ये दिया गया है कि post graduate degree in art यानी कि आपके पास आर्ट में कोई भी आप एमए किए हों, एमएससी किए हों, जैसे आर्ट का आ जाता है एमए में आ जाता है, या साइंस में आपका एमएससी आ जाता है, कॉमर्स में आपका एमकॉम आ जाता है, टेक्नोलॉजी में आप कोई भी टेक्निकल पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स किए हुए हों, या कि फिर यदि आपके पास बैचलर डिग्री टेक्सटाइल में बैचलर डिग्री है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। तो ये कुछ स्पेशल पोस्ट थी जिनके लिए स्पेशल क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट मांगी गई थी। इसके बाद जो यूनिफॉर्म वाली पोस्ट है उनके लिए फिजिकल मेजरमेंट की रिक्वायरमेंट होती है या फिजिकल मेजरमेंट मांगा जाता है। जैसे कि डीएसपी पोस्ट के लिए फिजिकल रिक्वायरमेंट क्या होती है, तो जो डीएसपी की पोस्ट है इसमें male candidate, male candidate general category, OBC और एससी जनरल, ओबीसी और एससी कैटेगरी की जो भी मेल कैंडिडेट हैं, यदि वह डीएसपी के लिए अप्लाई कर रहे हैं या डीएसपी की पोस्ट में उनका सिलेक्शन होता है तो उनकी मिनिमम हाइट 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए। और अनएक्सपांडेड चेस्ट यानी कि नॉर्मल चेस्ट 84 सेंटीमीटर और एक्सपांशन चेस्ट 5 सेंटीमीटर का एक्सपांशन मांगा गया है, एक्सपांशन में 89 आपका पहुंचना चाहिए। वहीं पर जो एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए हाइट में 5 सेंटीमीटर की छूट देते हुए 160 सेंटीमीटर और चेस्ट में भी छूट दी गई है एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए। तो चेस्ट एसटी वालों के लिए 79 सेंटीमीटर अनएक्सपांडेड, लेकिन फुलाना आपको 5 सेंटीमीटर पड़ेगा। तो 5 सेंटीमीटर फुलाने पर आपकी जो चेस्ट हुआ है 84 सेंटीमीटर आना चाहिए। यहाँ पर जो फीमेल कैंडिडेट के लिए दिया गया है तो जनरल, ओबीसी और एससी कैटेगरी की जितनी भी फीमेल कैंडिडेट हैं तो इन तीनों कैटेगरी के फीमेल कैंडिडेट्स के लिए जो यहाँ पर हाइट मांगी गई है वह है एक सौ बावन सेंटीमीटर हाइट मांगी गई है फीमेल कैंडिडेट के लिए। जबकि जो एसटी कैटेगरी की फीमेल कैंडिडेट हैं उनके लिए हाइट एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर मांगी गई है और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए चेस्ट मेजरमेंट एप्लीकेबल नहीं होता है। लेकिन जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनके लिए वेट एप्लीकेबल होता है, चेस्ट की जगह पर फीमेल कैंडिडेट्स का वेट मेजरमेंट किया जाता है। तो फीमेल कैंडिडेट का जो वेट होगा वह मिनिमम 40 कैटेगरी का होना चाहिए, सॉरी 40 केजी का होना चाहिए, जो कि सभी कैटेगरी की फीमेल कैंडिडेट के लिए यह लागू किया जाएगा। इसके आगे देखते हैं for the post of district commandant home guard. तो डिस्ट्रिक्ट कमांडेंट होम गार्ड के लिए जो मेल कैंडिडेट हैं, मेल कैंडिडेट के लिए मिनिमम हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, चेस्ट अनएक्सपांडेड चेस्ट चौरासी सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर एक्सपेंड करके 89 सेंटीमीटर आना चाहिए। वहीं पर फीमेल कैंडिडेट के लिए होमगार्ड कमांडेंट के लिए जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनके लिए फीमेल कैंडिडेट के लिए भी यहाँ पर देख लीजिए जो फीमेल कैंडिडेट हैं तो फीमेल कैंडिडेट के लिए मिनिमम हाइट 150 सेंटीमीटर होनी चाहिए, 150 सेंटीमीटर होनी चाहिए। और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए जो चेस्ट मेजरमेंट इसमें मांगा गया है जिसमें कि अनएक्सपांडेड 79 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर का एक्सपांशन चाहिए, यानी कि 84 सेंटीमीटर का एक्सपांशन होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है या बताया गया है for the candidate of scheduled tribe candidates of Kumaon and Garhwal division, यानी कि जो मेल कैंडिडेट हैं एसटी कैटेगरी की जो मेल कैंडिडेट हैं तो एसटी कैटेगरी के मेल कैंडिडेट के लिए जो हाइट होनी चाहिए वह है 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए और चेस्ट मिनिमम 84 सेंटीमीटर अनएक्सपांडेड और 5 सेंटीमीटर एक्सपांड करके 89 सेंटीमीटर चेस्ट पहुंचनी चाहिए।
इसके बाद अगला है for the post of superintendent of jail. तो सुपरिटेंडेंट ऑफ जेल के लिए जो हाइट है वह एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए सभी कैंडिडेट्स के लिए, लेकिन जो कुमाऊं और गढ़वाल के लिए हैं उनकी एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। उसी तरह से जो चेस्ट है तो चेस्ट भी सभी कैंडिडेट्स के लिए इक्यासी दशमलव तीन सेंटीमीटर अनएक्सपांडेड और पाँच सेंटीमीटर एक्सपैंड करके छियासी दशमलव तीन सेंटीमीटर होनी चाहिए। इसके अगला पोस्ट है जिसके लिए फिजिकल मेजरमेंट दिया गया है for the post of excise inspector. Excise inspector के लिए सभी मेल कैंडिडेट्स के लिए, जितने भी मेल कैंडिडेट्स हैं सभी मेल कैंडिडेट्स के लिए जो मिनिमम हाइट होनी चाहिए वह वन सिक्सटी सेवन सेंटीमीटर होनी चाहिए, एक सौ सड़सठ सेंटीमीटर। चेस्ट 81.2 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर एक्सपेंड करके 86.2 सेंटीमीटर की होनी चाहिए। फीमेल कैंडिडेट्स की बात करें तो सभी कैटेगरी की फीमेल कैंडिडेट्स मीन्स सभी कैटेगरी की female candidates means general, OBC, EWS की जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए, जबकि एससी और एसटी कैटेगरी की जो भी फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए हाइट एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर की होनी चाहिए। क्लियर? तो अब इसके में इसके बाद आगे चलते हैं डिप्टी जेलर के लिए। तो डिप्टी जेलर के लिए मेल कैंडिडेट्स के लिए सभी कैटेगरी के मेल कैंडिडेट्स के लिए जो मिनिमम हाइट होनी चाहिए वह एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। चेस्ट मिनिमम इक्यासी दशमलव तीन सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर का एक्सपांसन भी इसमें मांगा गया है। वहीं पर जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं तो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए सभी कैटेगरी के फीमेल कैंडिडेट्स के लिए जो यहाँ पर यानी कि जो यहाँ पर हाइट मांगी गई है वह एक सौ बावन सेंटीमीटर मांगी गई है और इसमें चेस्ट फीमेल कैंडिडेट का चेस्ट मेजरमेंट नहीं किया जाएगा, लेकिन वेट होना चाहिए, जो वजन है आपका वह 45 से अट्ठावन किलोग्राम के बीच में होना चाहिए। ठीक, उस, उसी तरह से जो शेड्यूल्ड ट्राइब के जो कैंडिडेट्स हैं, जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए जो मिनिमम हाइट है वह 160 सेंटीमीटर और फीमेल के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर होना चाहिए। यह एसटी कैटेगरी के लिए मेल और फीमेल दोनों के लिए यह बताया गया है यहाँ पर। इसके बाद जो प्रीलिम्स के एग्ज़ाम हैं तो जो प्रीलिम्स के एग्ज़ाम हैं वह कुल 11 जिला मुख्यालयों पर किया जाएगा। जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हैं इक्यावन जिलों में 51 डिस्ट्रिक्ट्स में प्रीलिम्स एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा और वो जितने पर प्रीलिम्स एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा उन डिस्ट्रिक्ट्स की लिस्ट यहाँ पर ये दी गई है। इसके बाद प्लान ऑफ एग्जामिनेशन, तो प्लान ऑफ एग्जामिनेशन आपको पता ही होगा कि यह जो एग्ज़ाम होता है पीसीएस का वह प्रीलिम्स, मेंस और वाइवा टेस्ट के आधार पर इसमें सिलेक्शन किया जाता है। और प्रीलिम्स में आपको पता है कि दो पेपर होते हैं, पहला पेपर जीएस का होता है यानी कि जनरल स्टडीज़ का, और दूसरा पेपर होता है सी सेट का। तो जो सी सेट का पेपर होता है यह क्वालिफाइंग इन नेचर होता है, जिसमें कि फिक्स 33% मार्क्स लाना मैंडेटरी होता है 33% सभी कैटेगरी के लिए, मेल और फीमेल के लिए ये 33% लाना जरूरी होता है सी सेट में। जबकि जो प्रीलिम्स की मेरिट बनती है मेंस के लिए वह केवल जीएस के पेपर के आधार पर बनती है। और जो जीएस का पेपर होगा वह 150 प्रश्न उसमें होंगे। टोटल पेपर आपका जीएस का 200 नंबर का होगा। ठीक है, 150 प्रश्न 200 नंबर के होंगे। उसी तरह से जो सी सेट का पेपर होगा वह 100 प्रश्न होंगे उसमें और वह भी 200 नंबर का रहेगा। इसके बाद जो आपका मेंस एग्जामिनेशन है, तो मेंस एग्जामिनेशन में टोटल 8 पेपर होंगे, जिसमें जनरल हिंदी और एसे, जो जनरल हिंदी और एसे रहते हैं यह डेढ़ डेढ़ सौ डेढ़ सौ के रहते हैं। और उसके बाद जो जनरल स्टडीज़ के पेपर हैं तो बाकी के जनरल स्टडीज़ के पेपर 6 जनरल स्टडीज़ के पेपर रहते हैं। तो टोटल जो आपका रिटर्न हो जाता है वह लगभग जो टोटल आपका रिटर्न हो जाता है वह 1400 नंबर का हो जाता है। ठीक है, कितने नंबर का? चार दो छः दो आठ दो दस दो बारह तीन पंद्रह सौ नंबर का। जो आपका रिटन टेस्ट है, जो मेंस का रिटन टेस्ट है वह आपका 1500 नंबर का रिटन टेस्ट होता है। प्लस इसमें 100 नंबर आपके वाइवा के जोड़ते हैं, यानी कि जो टोटल आपका सिलेक्शन होगा वह 1600 नंबरों के आधार पर होता है। यहाँ पर जो आपका मेंस पेपर होगा वह एक पेपर 3 घंटे का होता है। सुबह की शिफ्ट में 9:30 बजे से 12:30 बजे तक और इवनिंग की शिफ्ट में 2 बजे से 5 बजे तक यह पेपर होता है। ठीक है, और उसके बाद आपका पर्सनालिटी टेस्ट होता है, यानी कि जो वाइवा टेस्ट होता है वह 100 नंबर का होता है। इसमें इसके बाद सिलेबस दिया गया है। सिलेबस यदि आप चाहते हैं तो आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके सिलेबस पूरा निकाल सकते हैं, या किसी और वीडियो में हम सिलेबस को डिस्कस कर लेंगे, प्रीलिम्स प्लस मेंस का सिलेबस। तो मिलते हैं दोस्तों अगले सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।